मुंबई ट्राफिक पुलिस को सल्मान खान के लिए लॉरेंस विश्णोई गैंग की ओर से धमकी मिली है। लॉरेंस विश्णोई गैंग ने मुंबई ट्राफिक पुलिस के वैटसेप नंबर पर मैसेज भेजा है। इसमें सल्मान खान से 5 करोड रुपे की मांग की गई है मैसेज भेजने वाले ने लॉरेंस विश्णोई गैंग के हवाले से कहा है कि अगर सल्मान खान जिन्दा रहना चाहते हैं और लॉरेंस विश्णोई गैंग से दुश्मनी खत्म करना चाहते हैं तो उन्हें 5 करोड रुपिये देने होंगे, इसे हलके में लेने की गलती न करें। मैसेज में कहा गया कि अगर उन्होंने पैसे नहीं दिये, तो उनका हाल बाबा सिद्धिकी से बुरा होगा। मुंबई पुलिस ने कहा कि मामले की जाच शुरू कर दी गई है। मामले में मुंबई पुलिस ने वरली पुलिस स्टेशन में मुकदमा दर्ज किया है। महाराश्ट्र के पूर्वमंत्री और अजित पवारवाली एन्सीपी के दिगज नेता, बाबा, सिद्धिकी की 12 अक्तूबर की रात को गोली मार कर हत्या कर दी गई। इस वारदात में पुलिस के अनुसार तीन शूटरों ने उनकी हत्या की थी। इस हत्या की जिम्मेदारी लॉरेंस बिश्णोई गैंग ने ली थी। मुंबई पुलिस मामले की चांच कर रही है। मामले में अब तक 6 आरोपियों को गिरफतार किया जा चुका है।